Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Defence Point. और दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Coast Guard Navik एग्जाम की तैयारी के लिए एक मॉक टेस्ट, जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के ऊपर बेस होने वाला है। और इसमें जो है आपको साइंस, जीके, जीएस और रीजनिंग के क्वेश्चंस देखने को मिल जाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा और साथ ही अगर आप लोग चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको दिया गया है कि यूनेस्को का हेडक्वार्टर या फिर जो है यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। दोस्तों, आपको जो है अंतर्राष्ट्रीय संगठन और उनके मुख्यालय से रिलेटेड एक क्वेश्चन नाविक एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखिए चार ऑप्शंस आपके पास में है, वाशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क, लंदन या फिर पेरिस। तो दोस्तों, यूनेस्को जो कि आपके संयुक्त राष्ट्र की एक विशेष एजेंसी है और इसका जो गठन है वो आपके 1945 के अंदर किया गया था, ठीक है। यानी कि इसकी स्थापना जो है वो 1945 में की गई थी और इसका जो मुख्यालय है ये पेरिस फ्रांस के अंदर पड़ता है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो, और यहाँ पर आपको प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी जो नदी है वो आपके अरब सागर में जाकर के गिरती है। चार ऑप्शंस हैं, ताप्ती नदी, गोदावरी नदी, महानदी या फिर कृष्णा नदी। तो देखिए ताप्ती या फिर ताप्ती नदी जो कि मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में सतपुड़ा श्रेणियों से निकलती है, ठीक है। कहाँ से निकलती है ये आपके, तो ये निकलती है आपके सतपुड़ा श्रेणियों से। और ये जो है लगभग आपके इसकी लंबाई की अगर बात करें तो ये आपके लगभग 724 किलोमीटर लंबी है। और ये जो है आपके अरब सागर में स्थित जो खंबात की खाड़ी है उसमें जाकर के गिरती है, ठीक है। चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीन, और यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में कि जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान जो है ये इनमें से कौन से राज्य के अंदर स्थित है। ऑप्शंस दिए गए हैं गुजरात, उत्तराखंड, कर्नाटक या फिर राजस्थान। तो देखिए जिम कार्बेट नेशनल पार्क जो है ये आपके भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है और इसको जो है पहले हेली नेशनल पार्क के रूप में जाना जाता था और बाद में जो है इसका नाम जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया था, ठीक है। और ये जो है आपके उत्तराखंड के अंदर पड़ता है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर, और यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में कि नींबू के रस का पीएच मान जो है वो आपके लगभग कितना होता है ये बताना है, ठीक है। तो चार ऑप्शन है आपके पास में। तो सबसे पहले देखिए इसका राइट आंसर जो है वो आपके हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दो। अब समझते हैं पीएच मान क्या है और इसकी वैल्यू कैसे हम तय करते हैं। तो देखिए पीएच मान जो है ये एक ऐसी संख्या होती है जो कि मतलब किसी भी विलयन की अम्लीयता और क्षारीयता को प्रदर्शित करती है, ठीक है। और पीएच स्केल जो होती है उसमें जीरो से लेकर के चौदह तक के बीच में अंक बने हुए होते हैं और किसी भी विलयन का अगर पीएच मान सात से कम हो तो वो अम्लीय होते हैं और अगर उनका पीएच मान जो है वो सात से अधिक हो तो वो क्षारीय प्रकृति के होते हैं, ठीक है। और नींबू का जो पीएच मान होता है वो आपके दो होता है और ये जो है आपके अम्लीय प्रकृति दर्शाता है, ठीक है।
चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव, और यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है आपके पास में कि हुमायूं नामा जो है ये पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है। ऑप्शन है आपके पास गुलबदन बेगम, बाबर, अकबर या फिर नूरजहां। तो हुमायूं नामा की रचना जो है वो गुलबदन बेगम के द्वारा की गई थी और जो कि हुमायूं की बहन थी, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर option number A Gulbadan Begum. और इसने ये जो पुस्तक है वो अकबर के आग्रह करने पर लिखी थी और इस पुस्तक में जो है बाबर और हुमायूं के शासनकाल का जो है विवरण और तत्कालीन समाज का जो है उल्लेख किया गया है, ठीक है। अब देखिए प्रश्न संख्या छह, और यहाँ पे क्वेश्चन है आपके पास में कि निम्नलिखित में से कौन सी जो है एक उप है, ठीक है, यानी कि मेटलॉइड कौन सा होगा इनमें से, ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं सीसा, ब्रोमीन, सोना या फिर सिलिकॉन। तो देखिए दोस्तों उपधातु से रिलेटेड क्वेश्चन जो है आपको एग्जाम में देखने को मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि उपधातु होती क्या है। तो वे तत्व जिनमें कि धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हों उनको हम उन लोग जो है उपधातु बोलते हैं, जैसे कि boron, silicon, germanium, arsenic, antimony और टेल्यूरियम, ठीक है, ये जो है वो उपधातु होते हैं। और यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन नंबर डी के अंदर देखने को मिल रहा है सिलिकॉन, ठीक है। सिलिकॉन जो है ये आपके मतलब कि एक जो है उपधातु होती है, ठीक है। और ब्रोमीन दोस्तों याद रखिएगा कि ब्रोमीन जो है ये द्रव में पाई जाने वाली एक अधातु है, ठीक है, और इसका प्रतीक होता है बी आर. और इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन जो है मैंने आप लोगों को अभी कम्युनिटी टैब में भी दिया था यूट्यूब के, तो अगर आप लोगों ने उसको चेकआउट नहीं किया है तो उसको भी जरूर से चेकआउट कीजिएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए प्रश्न संख्या सात, और यहाँ पर जो है आपको ब्लड रिलेशन का एक क्वेश्चन दिया गया है। और मैंने दोस्तों आपको पहले भी बताया है कि जब भी हम लोग ब्लड रिलेशन के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो उनको स्टेप बाय स्टेप और लाइन टू लाइन सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि यदि ए जो है वो बी का भाई है, ठीक है, तो यहाँ पर बोला गया है कि यदि ए जो है वो बी का भाई है, बी जो है वो सी का पिता है और डी जो है वो ए की पत्नी है, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि डी का जो है सी से किस प्रकार से रिलेशन है, ये बताना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जो है सबसे पहले इसका फिगर बना लेते हैं कि किस टाइप का फिगर बनेगा। तो क्वेश्चन में सबसे पहले बोला जा रहा था कि यदि ए जो है वो बी का भाई है, ठीक है, तो ये मान लीजिए आप कि कोई बी है और इसका एक भाई है जिसका नाम है ए, ठीक है। क्या बोला इसने, ये जो है इसका भाई है। अब क्या बोला जा रहा है कि बी जो है ना ये सी का पिता है, यानी कि ये जो बी आपको दिया गया है ये किसी सी का पिता है। तो मान लीजिए ये कोई सी है और इसका पिता कौन है, तो इसका पिता है बी। चलिए उसके बाद बोला गया है कि डी जो है वो ए की पत्नी है, ठीक है, यानी कि ये जो ए आपको दिया गया ना इसकी एक पत्नी है जिसका नाम है डी। चलिए ये हो गई डी और ये ए की पत्नी लगती है।
उसके बाद क्या बोला गया है दोस्तों कि डी जो है ये सी से किस प्रकार से संबंधित है, यानी कि ये जो डी है ना ये इस सी से किस प्रकार से रिलेटेड है ये बताना है। तो I hope कि आप लोगों को यहाँ पर देखते ही समझ में आ गया होगा। तो अब यहाँ पर देखिए कि बी और ए जो है ये आपस में भाई है, ठीक है, और सी जो है ना ये बी का बेटा है, यानी कि आपको यहाँ से एक चीज समझ में आई होगी दोस्तों कि ए जो है ये सी का क्या हो जाएगा, चाचा हो जाएगा, ठीक है। ए जो है ये सी का चाचा लगेगा, और जब डी जो है वो ए की पत्नी है तो सी की ये क्या लगेगी, चाची लगेगी, ठीक है, यानी कि चाची जो है इसकी लग जाएगी। और ऑप्शंस में आपको अगर देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में ही देखने को मिल रहा है चाची, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट, और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि यदि किसी कूट भाषा में इस वर्ड को जो है कुछ इस टाइप से लिखा जाता हो तो आपको बताना है कि कूट भाषा में एक और वर्ड आपको दिया गया है स्ट्रेटजी, इसको जो है किस टाइप से लिखा जाएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि इस वर्ड को जो है यहाँ पर किस टाइप से लिखा गया है। तो सबसे पहले हमें जो क्वेश्चन में वर्ड दिया गया है इसको मैं यहाँ पर नोट डाउन कर लेता हूँ। तो अब देखिए मैंने ये जो वर्ड है वो यहाँ पर लिया है। तो अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इसको जो है कोड भाषा में किस टाइप से लिखा गया है और उसमें जो है क्या है, ठीक है। आप लोग जो है खुद भी इन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश जरूर से कीजिएगा वीडियो को पॉज करके, ठीक है। तो अब देखिए इसको लिखा गया है कुछ इस टाइप से, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि ये इसमें हो क्या रहा है। तो अगर आप लोग दोस्तों इसमें थोड़ा सा भी समझ पा रहे हैं तो आपको यहाँ पर देखते ही समझ में आ जाएगा कि वी जो है वो अल्फाबेट में बाईस नंबर पे आता है और एक्स जो है ये ट्वेंटी फोर नंबर पे आता है, ठीक है। आई जो है ये नौ नंबर पे आता है और के जो है ग्यारह नंबर पे आता है, ठीक है। ए एक नंबर पे आएगा, सी तीन नंबर पे आएगा, यानी कि यहाँ पे क्या हुआ है तो यहाँ पर बीच में जो है आपके प्लस टू हो रहा है, ठीक है। यानी कि पूरी सीरीज के अंदर जो है यहाँ पे टू हो रहा है, सारे लेटर्स में जो है आपको यहाँ पे प्लस का टू देखने को मिल रहा है। तो जब हम आंसर निकालेंगे तो स्ट्रेटजी में भी जो है हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस टू कर देंगे। तो एस से जो है अगर आप लोग प्लस टू करेंगे तो आपको यू देखने को मिलेगा, टी से प्लस टू कीजिए तो यहाँ पे वी आ जाएगा आपके पास में। उसके बाद अगर आप यहाँ देखेंगे तो टी मिलेगा आपको, फिर यहाँ सी आएगा, फिर अगली बार जो है आपके यहाँ पर क्या मिलेगा आपको वी, फिर यहाँ पे जी आएगा, फिर यहाँ आई आ जाएगा और उसके बाद जो है फिर से ए आएगा, ठीक है। और ये देखिए हमारा आंसर आ चुका है और आपको जो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के अंदर आंसर देखने को मिल रहा है। तो correct answer will be option number B. हो क्या रहा था इस क्वेश्चन में, तो इसमें जो आपको वर्ड दिया गया था उसकी कोड लैंग्वेज में जो है प्लस का टू हो रहा था, ठीक है। चलिए अब देखिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन, और यहाँ पर जो है दोस्तों आपको वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन दिया गया है और यहाँ पर आपको कांसा, पीतल और मिश्र धातु के बीच में जो है इस टाइप का वेन आरेख बनेगा, ये आपको बताना था, ठीक है। चार ऑप्शंस आपके पास में है। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग सबसे पहले ये ट्राई कीजिए कि कांसा, पीतल और मिश्र धातु इन तीनों में जो है कॉमन क्या है, ठीक है। तो अगर आप लोग इनमें देखेंगे तो आपको यहाँ पर मिश्र धातु कॉमन देखने को मिल रहा है, क्योंकि कांसा भी जो है वो आपके एक मिश्र धातु है और पीतल भी जो है वो भी एक मिश्र धातु है, यानी कि एलोय है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कॉमन आ जाएगा आपके क्या, तो कॉमन आ जाएगा मिश्र धातु यानी कि एलोय। चलिए मैं इसको एलोय लिख लेता हूँ। अब देखिए कि कांसा भी जो है वो एक मिश्र धातु है और पीतल भी एक मिश्र धातु है, ठीक है ना। अब कांसा और पीतल दोनों अलग अलग होते हैं, यानी कि इनमें कोई समानता तो है नहीं, तो यहाँ पर जो दोनों जो है अलग अलग हो जाएंगे, तो एक हो जाएगा कांसा, ठीक है, और एक हो जाएगा पीतल। तो इस टाइप का वेन डायग्राम जो है इन तीनों के बीच में बनेगा और इस टाइप का वेन आरेख जो है आप लोगों को दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के अंदर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा इन ऑप्शंस में अगर आप चेक करेंगे कि ऑप्शन सी आपको कहाँ दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर डी में देखिए आपको सी देखने को मिल रहा है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए अब देखिएगा प्रश्न संख्या 10 और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि भारत देश का दक्षिणतम बिंदु जो है वो कौन सा होगा, ठीक है, यानी कि southern most tip of Indian territory. तो यहाँ पर ऑप्शन है आपके पास में केप कोमोरिन, कन्याकुमारी, करोंडी या फिर इंदिरा पॉइंट। ये तो यहाँ पर दोस्तों आपका राइट आंसर होगा option number D Indira point, ठीक है। भारत देश का जो सबसे दक्षिणतम बिंदु है वो आपके इंदिरा पॉइंट है, जो कि आपके निकोबार द्वीप में स्थित है, ठीक है। पहले जो है इस बिंदु को पिग्मेलियन पॉइंट कहा जाता था और उसके बाद में जो है इसको इंदिरा पॉइंट कहा जाने लगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11 और यहाँ पे आपके पास में क्वेश्चन है कि यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है या फिर जो है यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। तो ऑप्शंस हैं वाशिंगटन डीसी, पेरिस, ज्यूरिख या फिर न्यूयॉर्क, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए इसका सही जवाब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। यूनिसेफ का जो हेडक्वार्टर है ना ये आपके आ, मतलब कि यूएसए, ठीक है, यूएसए के आपके न्यूयॉर्क में स्थित है, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र बाल कोष जिसको कि यूनिसेफ कहा जाता है, ये जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा इसकी स्थापना 11 दिसंबर 1946 को की गई थी, ठीक है। और पहले जो है इसको मतलब कि संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष कहा जाता था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 12 और यहाँ पर आपके पास में एक सीरीज टेस्ट का क्वेश्चन है और यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या आपको सीरीज दी गई है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है कि इस सीरीज में ये जो बीच में आपको क्वेश्चन मार्क दिया गया है ये इन ऑप्शंस में से कौन से नंबर को रिप्लेस करेगा, ठीक है। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं कि सीरीज को हम यहाँ पर नोट डाउन करेंगे। तो हमने यहाँ पर जो है सीरीज को लिख लिया है। अब देखिए यहाँ पर हमें ये चेक करना है कि इस सीरीज में हो क्या रहा है, ठीक है।
तो चलिए इस सीरीज को अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको शुरू में देखने को मिल रहा है कि ये सीरीज पाँच से बारह की ओर जा रही है, ठीक है, फिर जो है बारह से चौबीस की ओर जा रही है। तो मैं यहाँ पर दोस्तों क्या कर सकता हूँ, देखिए कि अगर मैं पाँच को मल्टीप्लाई करूँ टू से, उसमें टू ऐड कर दूं तो देखिए हमें यहाँ पे बारह मिल जा रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से मैं बारह को भी अगर मल्टीप्लाई बाई टू करूं और उसमें प्लस टू कर लूं, ठीक है, तो हमें देखिए यहाँ पे छब्बीस मिल रहा है। और उसी प्रकार हम यहाँ पे क्या करेंगे कि 26 को भी जो है मल्टीप्लाई बाई टू करेंगे और उसमें प्लस टू ऐड कर देंगे, जिससे कि हमारे पास 54 आ जाएगा। तो और अगली बार हम क्या करेंगे कि 54 फोर इंटू टू प्लस टू, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, 54 फोर इंटू टू हो जाएगा आपके पास में 108, और उसके अंदर अगर हम दो ऐड करेंगे तो हमें यहाँ पर मिल जाएगा दोस्तों 110, ठीक है। तो 110 जो है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा, जो कि आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के अंदर दिया हुआ है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये क्वेश्चन जो है समझ में आया होगा। अब देखिए प्रश्न संख्या तेरह, और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि यदि डी ओ यानी कि डू को जो है सिक्सटी के द्वारा लिखा जाता है, एस ओ यानी कि सौ को जो है टू एट फाइव के द्वारा लिखा जाता है, तो आपको बताना है कि रेड को जो है किस टाइप से लिखा जाएगा। काफी सिंपल सा क्वेश्चन है, आप लोग इजीली कर सकते हो अगर आप थोड़ा भी यहाँ पे सोच पा रहे हैं तो। तो देखिए क्या बोला गया है कि डी ओ को जो है यहाँ पर लिखा जा रहा है सिक्सटी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे इसको लिखा गया है ये हमें चेक करना है। तो देखिए दोस्तों हम जानते हैं कि डी का जो अल्फाबेटिक नंबर होता है ये चार होता है और ओ का जो अल्फाबेटिक नंबर है ये आपके पंद्रह होता है, ठीक है। और इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई कर लूँ तो मुझे देखिए यहाँ पर साठ मिल जा रहा है, ठीक है। उसी प्रकार से देखिए एस और ओ के लिए, तो एस का जो मल्टीप्लाई नंबर क्या होता है, अल्फाबेटिक नंबर होता है एस का उन्नीस, ठीक है, और ओ का हमें पता ही होता है। तो उन्नीस और पंद्रह को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास में टू एटी फाइव आ जाता है, ठीक है। तो अब आप लोग इजीली बता सकते हैं कि रेड के लिए क्या होगा, ठीक है। तो आर कितने नंबर पे आता है, आर जो है ये अठारह नंबर पे आता है, ठीक है, अल्फाबेट में। ई जो है पाँच नंबर पे आता है और डी जो है ये अल्फाबेट में चार नंबर पे आता है। इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लीजिए तो पाँच चौके बीस और इंटू अठारह करेंगे तो आपके पास में आ जाएगा दोस्तों तीन सौ साठ, ठीक है। और तीन सौ साठ आपको यहाँ दिया हुआ है ऑप्शन बी में, तो correct answer will be option B. Now question number fourteen, और यहाँ पे आपके पास में क्वेश्चन है कि भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जो है ये कब मनाया जाता है, यानी कि नेशनल साइंस डे जो है कब सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में, ये बताना है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों आपके पास में जो ऑप्शंस हैं इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी अट्ठाईस फरवरी, ठीक है। चंद्रशेखर वेंकट रमन जिन्होंने रमन इफेक्ट की या फिर जो है रमन प्रभाव की खोज की थी, और इन्हीं की याद में जो है अट्ठाईस फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option number D.
नाउ क्वेश्चन नंबर 15, और यहाँ पे देखिए रीजनिंग का ही जो है आपको मिसिंग नंबर का एक क्वेश्चन दिया गया है और काफी शानदार क्वेश्चन है, इसको समझिएगा। तो आपको ये बताना है कि ये जो फिगर नंबर 3 है इसमें जो आपको ये क्वेश्चन मार्क दिया गया है इस जगह पर कौन सा नंबर यहाँ पे आएगा ऑप्शंस में से, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले पहले वाले फिगर वाले को लेकर के बात करते हैं। तो इस फिगर में अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक त्रिभुज के तीनों भुजाओं पर कुछ नंबर देखने को मिल रहे हैं और अंदर भी आपको यहाँ पर एक नंबर दिया गया है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अगर ये चेक करें कि इसमें हो क्या रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ कि देखिए मैं पाँच इंटू छः इंटू चार कर लेता हूँ, यानी कि जो हमें भुजाएं दी गई है, ठीक है, त्रिभुज की, उनके ऊपर जो नंबर लिखे गए हैं ना उनको हम आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, छः पंजे तीस और इंटू चार करेंगे तो हमारे पास में आ जाएगा एक सौ बीस, ठीक है। तो हमारे पास में तो यहाँ पर 120 आया है, लेकिन हमें अंदर कितना दिया गया है 12। तो हम यहाँ पर 12 लाने के लिए क्या कर सकते हैं दोस्तों, तो हम इसको डिवाइड कर देंगे 10 से, ठीक है। तो हमारे पास में यहाँ पे कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से जो है हम फिगर नंबर 2 में करेंगे। तो देखिए सिक्स इंटू सेवन इंटू फाइव करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या आएगा, ठीक है। तो सात पंजे पैंतीस इंटू छः करेंगे तो हमारे पास में आएगा दो सौ दस, और दो सौ दस को दोस्तों अगर हम मल्टीप्लाई बाई टेन करेंगे तो हमारे पास में देखिए ट्वेंटी वन आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ट्वेंटी वन अंदर दिया हुआ है। और अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, तो सेम यही चीज जो है आंसर निकालने के लिए हम करेंगे फिगर नंबर थ्री के लिए। तो चार इंटू आठ इंटू दस, ठीक है। तो आठ चौके बत्तीस इंटू दस करेंगे तो तीन सौ बीस हमारे पास में आएगा। तीन सौ बीस को जो है हम डिवाइडेड बाई टेन कर देंगे, जिससे कि हमारे पास दोस्तों आंसर आ जाएगा थर्टी टू, ठीक है। और थर्टी टू देखिए आप लोगों को ऑप्शन नंबर डी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो right answer will be option number D thirty two. अब देखिए दोस्तों आप लोगों को जो है मिसिंग नंबर के क्वेश्चंस के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, इसके बिना जो है आप लोग क्वेश्चंस को सॉल्व नहीं कर पाओगे, ठीक है, क्योंकि ये थोड़े से जो है अप लेवल के क्वेश्चन आते हैं, तो इसके लिए जो है आपको प्रैक्टिस डेफिनेटली करनी पड़ेगी। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 16, और यहाँ पर जो है आपको फिर से वेन डायग्राम का एक क्वेश्चन दिया गया है और आपको यहाँ पर आदमी, पिता और भाई के बीच में बताना है कि किस टाइप का जो है वेन आरेख यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो आदमी, पिता और भाई के बीच में आप लोग किस टाइप का वेन डायग्राम बना सकते हैं, तो ये हमें देखना है। तो दोस्तों सबसे पहली चीज हम लोग ये देखेंगे कि इनमें कॉमन क्या है, ठीक है। तो आदमी, पिता और भाई के बीच में देखा जाए तो आदमी यहाँ पर कॉमन है, क्योंकि देखिए पिता और भाई ये दोनों ही जो है मैन की कैटेगरी में आएंगे, यानी कि आदमी की श्रेणी में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कॉमन क्या हो गया, तो कॉमन तो यहाँ पर हो गया आपके मैन।
ठीक है, तो ये मैं लिख लेता हूँ मैन। अब देखिए दोस्तों, किसी का जो पिता है वो किसी और का भाई भी हो सकता है और किसी और का जो भाई है वो किसी दूसरे का पिता भी हो सकता है, यानी कि इन दोनों के बीच में जो है कुछ समानता है, यानी कि कुछ पार्ट जो है वो कॉमन आएगा। ठीक है, तो मान लीजिए कि ये किसी का अगर पिता है तो ये किसी और का भाई भी हो सकता है। ठीक है, और ये किसी और का भाई है तो ये किसी और का पिता भी हो सकता है, यानी कि दोनों के बीच में जो है एक थोड़ा सा पार्ट यहाँ पर कॉमन रहेगा। तो ये हो गया आपका ब्रदर, ठीक है, और ये हो गया आपका फादर, यानी कि इनके बीच में थोड़ा सा पार्ट कॉमन देखने को मिलेगा आप लोगों को, और इस टाइप का वेन डायग्राम बन जाएगा मैन, फादर एंड ब्रदर के बीच। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए के अंदर देखने को मिल रहा है इस टाइप का वेन डायग्राम, तो correct answer will be option A. I hope कि आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 17 और साइंस का क्वेश्चन है आपके पास कि भट्टियों जैसे अपेक्षाकृत उच्च तापमान को मापने के लिए जो है निम्नलिखित में से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है। ठीक है, ऑप्शन है आपके पास में बोलोमीटर, पायरोमीटर, अमीटर या फिर फ्लक्स मीटर। तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी पायरोमीटर। देखिए पायरोमीटर जो है ये हाई टेम्परेचर को मापने वाला एक यंत्र होता है। ठीक है, और जब मतलब किसी वस्तु का तापमान बहुत ज़्यादा अधिक होता है ना, तो इसके तापमान को जो है सामान्यतया पायरोमीटर के द्वारा मापा जाता है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 18 और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि भारत के समुद्री मार्ग की पहली बार जो है खोज इनमें से किसके द्वारा की गई थी। तो ऑप्शंस हैं पुर्तगाली, फ्रांसीसी, अंग्रेज या फिर डच। तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए पुर्तगाली। देखिए भारत के समुद्री मार्ग की खोज जो है वो पहली बार पुर्तगाली निवासी वास्को डिगामा के द्वारा की गई थी। ठीक है, किसके द्वारा की गई थी? वास्को डिगामा द्वारा। और कब की गई थी? तो याद रखेंगे दोस्तों आप लोग कि 20 मई 1498, ठीक है, 20 मई चौदह सौ अंठानवे को जो है इसने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी। और वास्को डी गामा जो है ये 20 मई चौदह सौ अंठानवे को आ, मतलब कि कालीकट बंदरगाह पर पहुंचा था। ठीक है, ये कहाँ पर आया था? तो ये आया था कालीकट बंदरगाह पर। ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इसके अलावा दोस्तों एक चीज और याद रख सकते हैं आप लोग कि अमेरिका के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? तो अमेरिका के समुद्री मार्ग की खोज जो है वो कोलंबस के द्वारा की गई थी। ठीक है, चलिए नाउ क्वेश्चन नंबर 19 और यहाँ पर आपके पास में क्वेश्चन है कि भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का जनक जो है वो किसे माना जाता है। ठीक है, यानी कि इंडियन न्यूक्लियर प्रोग्राम का जो फादर है वो इनमें से किसे माना जाता है।
तो अब देखिए ऑप्शन है आपके पास में कि डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, राजा रमन्ना, जवाहरलाल नेहरू या फिर एपीजे अब्दुल कलाम। ठीक है, तो काफ़ी सिंपल सा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है, तो ध्यान दीजिएगा। इसके लिए आपके करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, doctor Homi Jehangir Bhabha, जिनको कि भारतीय नाभिकीय कार्यक्रम का जनक माना जाता है। ठीक है, चलिए अब देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, जो कि आज के इस प्रैक्टिस सेट का लास्ट क्वेश्चन है। और आपके पास में क्वेश्चन है कि पृथ्वी को सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से जो है कौन सुरक्षित रखता है। ठीक है, तो आप बोल सकते हैं कि इस प्रैक्टिस सेट का सबसे इजी क्वेश्चन है ये आपके लिए। तो ऑप्शन है आपके पास में ओजोन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या फिर मैग्नीशियम। तो दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ओजोन। ठीक है, समताप मंडल में पाई जाने वाली ओजोन परत जो है ये मानवीय जीवन के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये जो है सूर्य से आने वाली पराबैंगनी विकिरण को रोकती है। ठीक है, चलिए अब दोस्तों एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है क्वेश्चन फॉर यू सीरीज में, जैसा कि हमारे हर वीडियो में होता है। तो आपके लिए क्वेश्चन है कि उस प्रसिद्ध वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सापेक्षिकता के सिद्धांत यानी कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी को बताया था या फिर जो है सापेक्षिकता के सिद्धांत की खोज की थी। ठीक है, तो चार ऑप्शंस आपके पास में हैं, तो इसका जो भी राइट आंसर होगा वो आप लोगों को वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे और आज का हमारा ये जो मॉक टेस्ट था ये आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। तो दोस्तों पीडीएफ जो है वो आप लोगों को टेलीग्राम ग्रुप के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो अगर आप लोगों ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उसको ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। तो मिलते हैं हमारे एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद and thank you so much for watching this video.